नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. Navratri में बहुत सारे प्रयोग किए जाते हैं, चाहे वो रिश्तों की समस्या से परेशान है उसको दूर करे या शत्रु बाधा से मुक्ति पाने, विद्यार्थियों को, बच्चों को पढ़ाई लिखाई में मन लगने के लिए, यहाँ तक कि जीवन की हर मुश्किल, चाहे नौकरी व्यापार की मुश्किल हो या स्वास्थ्य की बाधाएं हो, हर समस्या से मुक्ति पाने के लिए नवरात्र में हम माता रानी को मनाते हैं। माँ के नौ स्वरूपों में माँ का आशीर्वाद छिपा है और उनको प्राप्त करने के लिए उम्मीद है आप बहुत मेहनत कर रहे होंगे, बहुत प्रयास कर रहे होंगे और उम्मीद है बहुत सारे लोगों को माँ का आशीर्वाद भी मिल चुका होगा। तो आज इसी क्रम में हम आपको बताएंगे आपके वैवाहिक जीवन की मुश्किलों को दूर करने या फिर आपके लाइफ में कोई तीसरा आ गया है, अब पति पत्नी है, कोई तीसरा आ गया है, आपके रिश्ते में कोई तीसरा दरार डाल रहा है, आप लोगों में बनती नहीं है, आप लोग एक दूसरे को समझ नहीं पाते, प्रेम तो बहुत है पर कहीं ना कहीं नफरत भी उस पर भारी है। आप क्या करें कि आप लोगों में प्रेम बढ़े और माता रानी का आशीर्वाद मिले। वैसे तो ये प्रयोग लगातार तीन दिन किया जाता है, याद रखिए लगातार तीन दिन। अगर आप लगातार तीन दिन ना भी कर पाएँ तो एक दिन कर लीजिएगा और फिर इसके बाद आप मंगलवार मंगलवार आप करके इसको रिपीट कर दीजिएगा, ठीक है। यानी जैसे आपने आज किया, इसके बाद आप अगले मंगलवार कर लें या उस फिर अगले मंगलवार कर लें, या आप चाहें तो तीन दिन लगातार कर लें, तो आपकी मर्जी पे हम छोड़ते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम बात कर रहे हैं कि आपके रिश्तों की मुश्किलों को दूर करने के लिए जब आप माता रानी के शरण में आते हैं तो माता रानी का आशीर्वाद आप पे झोली भर के बरसता है। एक छोटा सा काम करें, देखिए आपने नाम सुना होगा पंच परमेश्वर। अब हम यहाँ पंचायत की बात कर रहे हैं, पंचायत भगवान का, देवताओं का पंचायत कहाँ होता है? माँ दुर्गा के मंदिर में। क्योंकि आपने देखा होगा माँ दुर्गा के मंदिर में पांच देवता, ब्रह्मा विष्णु महेश, माँ और गणेश जी, पंच परमेश्वर होते हैं। तो वैसे तो शिव जी के मंदिर में भी होते हैं पंच परमेश्वर। अगर आपके घर के आसपास बहुत जगह दुर्गा जी का मंदिर नहीं होता, कोई बात नहीं, आप शिव जी के मंदिर में चले जाइएगा, क्योंकि माँ दुर्गा शिव जी के ही आधा स्वरूप है। तो वहाँ पर आपको जाना है। पहले तो आप दो पान का पत्ता मंगा लें, दो पान का पत्ता याद रखिए। अब थोड़ा सा बटर, बटर यानी मक्खन, रेडीमेड भी आता है आजकल, आप वहाँ से भी यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, वो भी शुद्ध रहता है। तो दो पान का पत्ता और थोड़ा सा बटर, पचास ग्राम, दस बीस ग्राम भी चलेगा, थोड़ा सा ले लीजिए और लेकर आप पास के किसी भी शिव जी के मंदिर या फिर दुर्गा माँ के मंदिर चले जाएं। अगर आप दुर्गा माँ के मंदिर जाते हैं तो अति उत्तम, शिव जी के मंदिर जाते हैं तो माँ पार्वती के सामने ये प्रयोग करना है।
एक पान का पत्ता पे थोड़ा सा बटर रखकर माता रानी के सामने अर्पित कर दें। माँ से अपने दिल की सारी बात कह दें। आपको रोना है बैठ के रो लीजिए, दिल की बातें कहना है कह लीजिए। कहिएगा किससे? माँ से। बहुत सारी बातें महिलाएं अपनी माँ से नहीं कह पाती, पर भगवान से, माता रानी से कह देती हैं। बस वही करना है। इसके बाद दूसरा पत्ता पर थोड़ा सा और बटर ले लें, दो पत्ता हमने कहा है, उसको मंदिर के पीछे जाकर रखा है। अब बहुत बार क्या होता है, मंदिर में के पीछे जगह नहीं होता या जाने का जगह नहीं है, तब तब माँ के तस्वीर या मूर्ति के पीछे या साइड में ऐसे करके आप रख दें कि आपने पीछे रखा है। भगवान से दिल खोल कर बातें करें, सारी समस्याएं कह दे और फिर घर चलाएं। बटर बिल्कुल ऐसे ही आपको रखना है, याद रखिएगा, पान के पत्ते पर। अब इसको रखकर आपको अर्पित करना है और घर चले आना। तीन दिन लगातार करके देखें। अब ये मत सोचिएगा कि आपने किया और एक दिन में रिजल्ट, रिजल्ट तो आना ही है, सब कुछ ठीक हो जाएगा। जितने भी गलत फहमियाँ हैं, जितने भी लोगों की परेशानियाँ हैं, या किसी के, किसी ने आपके जीवन में बेवजह उथल-पुथल मचा रखा है, सारी समाप्त हो जाएगी। क्योंकि एक बार जिसने माता रानी पर भरोसा कर लिया उसे यार कहीं जाने की आवश्यकता नहीं पड़ती। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव, धन्यवाद।